तो गाइज आप में से कुछ बच्चों का हो सकता है एग्जाम हो गया होगा, कुछ बच्चों के एग्जाम्स बाकी हैं। आप सभी को बताएं कि आपके Pradeep and Rahul sir tenth standard के बोर्ड एग्जाम, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के board exam, engineering and diploma के एग्जाम से बहुत ज्यादा बिजी चल रहे थे। इसके बाद भी गाइस अगर आप जाके एनालाइज करोगे, आप देखोगे तो भाई मेरा खुद का जाके सब्जेक्ट देखो, बस मुझे लगता है कि लास्ट वाला आधा बाकी और लॉज ऑफ मोशन में थोड़ी चीजें बाकी थी, और मैंने लगभग सभी के एक्सरसाइज क्वेश्चन भी करवाए हैं। अगर उतने भी चैप्टर आप करके जाते हैं तो भी एग्जाम फोड़ के आओगे। समझ में आ रहा है? राहुल सर की अगर मैं बात करूं कि यहाँ मैथ की बात कर रहे हैं, तो अगर मैं एम वन की बात करूं तो दो चैप्टर बचा हुआ है राहुल सर, प्रोबेबिलिटी और दूसरा कौन सा बचा हुआ है अपना
प्रोबेबिलिटी और मेजर
डिस्पर्शन। डिस्पर्शन वैसे डिस्पर्शन बहुत सारे कॉलेजेस में नहीं पूछा जाता, प्रोबेबिलिटी बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल। अगर आपकी मांग होगी कि सर हमारे एग्जाम एक दो दिनों के बाद है, तो आप अगर बोलोगे तो हम उसका वन शॉट बना देंगे। उसके बाद भी जाके देखो भाई इतने सारे चैप्टर है, जाके वो तो पहले कर लो। इसके बाद अगर मैं बात करूं एम एम टू की, तो एम टू की अपना एम टू में बस अपना एक ही चैप्टर बचा हुआ है। अगर वो भी उतना ज्यादा किसी को पूछा नहीं जाता, अगर वो भी बोलोगे तो हम उससे रिलेटेड कर देंगे, पर बाकी इतना सब बना हो वो तो देखो पहले जाके। अब अगर बात करूं तो टोटल मिला के चार सेक्शन है, section A, section B, section C and section D, और ये बाकी के कंपैरिजन में अलग होता है। और गाइज इसके साथ बता रहा हूं, देखो एम वन हमारे Giri Tutorials पे है, एम टू इसी चैनल पे है, और साइंस जो ट्वेल्थ हमारा स्टार्ट होने वाला है इसके लिए आपको बाकी दो channel Giri tutorial and Pradeep Giri update ये भी सब्सक्राइब करके रखना है कि प्रदीप गिरी अपडेट पे आप जाके देखोगे ट्वेल्थ के बहुत सारे लाइव कंटेंट पड़े हुए हैं, जैसे लाइव रिलेटेड उस पर ही होने वाला है। वैसे आपने देखा भी होगा जब टेंथ में होंगे तो आपको पता ही होगा, या तो अभी भी आपने देखा ही होगा। तो सेक्शन ए की अगर मैं बात करूं तो सेक्शन ए यहाँ देखोगे, देखो जनरली फिजिक्स और केमिस्ट्री की बात करूं तो एमसीक्यू आता है और एमसीक्यू वन मार्क्स का आता है, पर यहाँ एमसीक्यू देखोगे अगर रूल को फॉलो किया जाए, अगर आपका स्कूल रूल को फॉलो करता है तो यहाँ टोटल 80 मार्क्स का पेपर बनेगा इस सेमेस्टर के अंदर, और साथ में यहाँ टोटल 8 क्वेश्चंस आएंगे और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स करेगा, तो 8 टू का कितना होगा 16। अगर मैं एमसीक्यू जो सॉल्व करके हमें दिखाना है वेरी शॉर्ट आंसर वाला, तो टोटल 4 क्वेश्चन आएंगे और हर क्वेश्चन 1 मार्क्स का, एमसीक्यू 2 मार्क्स का रहेगा। अगर सेक्शन बी की बात करो तो टोटल 12 क्वेश्चंस होंगे और 12 में से अपने को 8 क्वेश्चन करना रहेगा और 4 क्वेश्चन अपने को ऑप्शन दिया रहेगा। तो समझ में आ रहा है, कुछ चैप्टर स्किप करके भी आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो। समझ में आ रहा है, आपने इतने दिनों से पढ़ाई की होगी, हम इतने दिनों से मेहनत कर रहे हैं, आप कितना कर रहे हो हमें वीडियोस में दिखता है, पर लास्ट के टाइम आप भागते दौड़ते हो। मैं यही समझाऊंगा, जो गलती आपने इलेवंथ में की है प्लीज दोस्तों ट्वेल्थ में बिल्कुल मत दोहराना। ऑलरेडी मेरे यहाँ राहुल सर के बहुत सारे, मेरा तो पूरा फिजिक्स वन अपलोडेड है, राहुल सर के भी कुछ जो बाकी हैं वो फटाफट फटाफट कर देंगे। आपको पहले ही ट्वेल्थ का कंटेंट मिला हुआ है Giri Tutorials इस चैनल पे, और लाइव लेक्चर हम लोग प्रदीप गिरी अपडेट पे कंडक्ट करेंगे, और ऐप पे भी इस बार कोर्सेज आने वाला है, ये याद रखना।
सेक्शन अगर सी की बात करूं तो सेक्शन बी टू मार्क्स का है, टोटल हमें एट क्वेश्चन करना है, तो एट टू ज़ा सिक्सटीन हो गया। और सेक्शन सी की बात करूं तो टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन, ट्वेल्व में से एट करना और यहाँ हर क्वेश्चन थ्री मार्क्स करेगा। अब सेक्शन डी की बात करूं तो देखो वहां अलग रहता था, फाइव में से थ्री करना था फिजिक्स और केमिस्ट्री के अंदर, बट यहाँ अगर बात करूं तो टोटल एट क्वेश्चन होंगे, एट में से अपने को फाइव करना है, ओके, और हर क्वेश्चन फोर मार्क्स करेगा, तो फाइव फोर से कितना हो गया, ट्वेंटी मार्क्स। तो अगर आप यहाँ कुछ चैप्टर स्किप भी करते हो तो भी बहुत अच्छा बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। अगर अभी भी प्लीज कमेंट करके मुझे बताना कि अभी भी आपके पास कितना टाइम बचा हुआ है। अगर कुछ ज़्यादा टाइम है, दो तीन दिनों का टाइम है, तो हम ट्राई करेंगे कि जो प्रोबेबिलिटी कितने बच्चों को आ रहा है। डिस्पर्शन तो बहुत सारे स्कूलों में, कॉलेजेस में मेरे ख्याल से राहुल सर बहुत सारा वो चैप्टर पूछा नहीं जाता, बट अगर है आपके यहाँ तो बताना, पर ज़्यादा बच्चों की अगर मांग होगी तो हम उस पर काम कर डालेंगे फटाफट, क्योंकि अब हमारा फोकस थोड़ा ट्वेल्थ पे है कि हमें ट्वेल्थ का कैसे कैसे क्या करना, लॉन्च करना है, क्योंकि नीट से रिलेटेड एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है। अगर वो प्लान हमारा सक्सेसफुल रहा तो। अगर आप मेरे इंस्टाग्राम पे होगे तो आपको पता होगा, या तो कुछ दिनों, दो तीन दिनों के अंदर एक वीडियो रिलीज होने वाला है प्रदीप गिरी अपडेट इस चैनल पे, जो मैंने एक इंटरव्यू कंडक्ट किया हुआ है, और वो भी नहीं रहना तो अभी ये इसको पर्दे में ही रहने तो आप जाके देखना प्रदीप गिरी अपडेट पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।